अस्सलामुअलैकुम। आज हम मुंबई की फ़ेमस Pav bhaji की रेसिपी लेकर आए हैं। आइए उसका इंग्रेडिएंट देख लेते हैं कि हमें क्या क्या यूज़ करना है। हमने आधा किलो मटर ले लिया है और उसको छील कर उसके दाने निकाल लिए हैं और डेढ़ सौ ग्राम कैबेज लिया है, उसको भी अच्छे से धुल दिया हमने और कॉलीफ्लावर भी 200 ग्राम तक ले लिया हमने और दो आलूओं को छील कर उसके भी टुकड़े कर लिए हैं। अब इसको सबको हमें ट्रांसफ़र कर देना है कुकर में, क्योंकि हमें इसको बॉईल करना है। थोड़ा सा नमक डालकर पानी इसमें एक गिलास डाल देंगे और बॉईल कर लेंगे। अब हमारी सब्ज़ी बॉईल हो चुकी है। अब इसको हम मैशर से मैश कर देंगे अच्छे से और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे तकरीबन एक गिलास और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और एक साइड हमने एक पतीली रख दी, उसमें हमने एक चम्मच देसी घी डाला है। घी डालने से इसका टेस्ट और खुशबू बहुत अच्छी आती है। ज़रूरी है डालना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आधा चम्मच हींग डाल देंगे इसमें। और ये जो Pav bhaji का तरीका है, भाजी का बहुत इजी मैटर से बता रही हूँ मैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दो प्याज, दो टमाटर, दो शिमला मिर्च को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर दिया है। अब सबसे पहले हम प्याज को ऐड कर देंगे और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। थोड़ा सा प्याज सॉफ्ट हो गया तो इसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। अब इसी शिमला मिर्च हमने डाल दिया, उसको सॉफ्ट करने के लिए हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। इसको अच्छे से चला दीजिए। अगर पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। ये मैंने ले लिया है। टमाटर को ऐड करके हम ढक देंगे। और मैंने हरी मिर्चें छः ली हैं, जिंजर गार्लिक लिया है, इसका मैंने पेस्ट बना लिया है। और इधर देखिए हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अब इसको हम थोड़ा सा भुनाई करेंगे और थोड़ा चम्मच से दबा दबा कर इसको और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि थोड़ा सा ये मैश हो जाए। अब इसमें हमें कुछ मसाले ऐड करना है।
सबसे पहले तो जो हमने हरी मिर्च, लहसुन, अदरक दिखाया था, उसका पेस्ट बना लिया था, वो ऐड कर देंगे। और ये पाव भाजी मसाला एवरेस्ट का है, जिसको मैंने डेढ़ चम्मच के करीब ऐड किया है। थोड़ा सा हल्दी मैंने डाला है और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर ऐड किया है। और ये शिमला मिर्ची, लाल मिर्च मतलब कश्मीरी लाल मिर्च है, ये तीखी नहीं होती, सिर्फ इससे कलर बहुत अच्छा सा आता है अपनी भाजी का, इसलिए मैंने दो चम्मच भर के डाला है। इसमें दो चम्मच भर के ऑयल वाले <clears throat> चम्मच से मैंने दो चम्मच भर भर के ऑयल ऐड कर दिया है। अगर आप राई का तेल यूज़ करेंगे तो आप इस तरह मत डालिएगा, राई का तेल पहले ही डाल के उसको गर्म कर दीजिएगा, क्योंकि वो शायद महक आए उसमें। अब इसमें हमने जो मैश करके भाजी सब्ज़ी रखी हुई थी उसको ऐड कर दिया और अच्छे से सबको हम मिक्स करेंगे, एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे। और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से टेस्ट करके अगर आपको कम लगे डाल दीजिएगा, लेकिन मैंने इसे टेस्ट किया है, मेरा बिल्कुल परफेक्ट नमक है। कितना अच्छा सा कलर हमारा आ रहा है देखिए सब्ज़ी का। इसमें हमने पानी ऐड कर दिया है तकरीबन आधा गिलास, क्योंकि इसको बिल्कुल सूखी नहीं रखना है, थोड़ा पतली सी रहती है तो अच्छा लगता है। लेमन जूस, आधा लेमन जूस हमने ऐड कर दिया। अब इसको ढक्कन लगा के दो मिनट तक हमने पकाया। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बटर। इसमें कोथिमीर ऐड कर देंगे, यानी हरा धनिया। इसको अच्छे से चला देंगे। चलाने के बाद इसको हम कवर करके दो मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद सर्व करके आपको दिखाएंगे। बहुत आसान तरीका है, देखिए कितना फटाफट तैयार हो गई। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसको मैं डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ, क्योंकि अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। अब हम प्लेट में निकाल चुके हैं। देखिए उस पर मैं चीज़ ग्रेट कर रही हूँ। अगर आपको चीज़ पसंद है तो आप भी इसी तरीके से खाइएगा, वरना कोई बात नहीं, आपकी पसंद की बात है। और पाव को भी तलने के वक्त मैंने हल्का सा मिर्च और नमक लगा दिया है और बहुत अच्छी पाव भाजी तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। अल्लाह हाफिज़।